अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अभी तक ये सारा कोर्स जो आपने कवर किया उसमें सारा फोकस Social Entrepreneurship पर था। एकोप्रेन्योरशिप का ज़िक्र जो है वो आप पहली दफ़ा इन मॉड्यूल्स में सुन रहे हैं। बिल्कुल यही सिचुएशन सारे लिटरेचर और फील्ड की है। There is a considerable body of literature on social entrepreneurship. Field में आप बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने आप को और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस अपने आप को सोशल एंटरप्रेन्योर के तौर पर आइडेंटिफाई करते हैं। पिछले किसी मॉड्यूल में हमने पाकिस्तान का ज़िक्र किया कि जहाँ पर कोई डेफिनेशन या कोई लीगल एंटिटी नहीं है Social Entrepreneurship के हवाले से, लेकिन लोग या ऑर्गेनाइजेशंस अपने आप को सेल्फ आइडेंटिफाई करते हैं कि वो सोशल एंटरप्रेन्योर हैं। जबकि आपने हार्डली कभी सुना होगा कि कोई अपने आप को एकोप्रेन्योर के तौर पर इंट्रोड्यूस कराए या अपने आप को आइडेंटिफाई करता हो। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, ये वर्ल्ड ओवर एक ट्रेंड है। जहाँ सोशल एंटरप्रेन्योर होना, अपने आप को सोशल एंटरप्रेन्योर के तौर पर आइडेंटिफाई करना, क्लेम करना एक डिस्टिंक्शन है जिसके एक पॉजिटिव वाइब आती है कि ये वो शख्स या वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि माशरे की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, तो इसमें डोनेशन भी दें, इसके साथ वॉलंटियर भी करें, इसके साथ जो एफर्ट्स हैं उसमें एक्सेस रेवेन्यू जनरेट करने के लिए काम करें। सो मच सो कि अब तो इन्वेस्टर्स जो हैं उन्होंने Social Entrepreneurship में बाकायदा इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है कि उनकी इन्वेस्टमेंट ठीक है, उस पर रिटर्न तो आएगा लेकिन उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी होगा। जबकि इसके मुकाबले में एकोप्रेन्योरशिप में जो टाइटल ग्रीन का जो वर्ड है या सस्टेनेबिलिटी की जो टर्म है या एको का जो लफ्ज़ है वो एक तरह से वार्निंग साइन है इन्वेस्टर्स के लिए। अमूमन समझा जाता है कि जो ग्रीन या एको टेक्नोलॉजीज़ या इनोवेशंस होती हैं वो एक्सपेंसिव हैं, उनके ऊपर रिटर्न या तो नहीं है या बहुत ही लॉन्ग टर्म में रिटर्न होता है, और ऐसे बिजनेसेस जो हैं वो एक बर्डन है बिजनेस की दुनिया पे, फाइनेंसेस के ऊपर, ना कि वो सक्सेसफुल बिजनेस हो सकते हैं। ऐसा नहीं है। बहुत सारे जो एकोप्रेन्योर्स थे उन्होंने रिसेंटली पिछले पाँच से दस सालों में वो जो ग्लास सीलिंग होती है कि ये इससे आगे परफॉर्म नहीं कर सकते, उसको तोड़ा है और अपने आप को सक्सेसफुल बिजनेसेस के तौर पे इस्टेब्लिश किया है, जबकि साथ साथ वो अपनी एनवायरनमेंट फ्रेंडली और सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस जो हैं उनको जारी रखे हुए हैं। हमने पिछले मॉड्यूल में टेस्ला का ज़िक्र किया था जो कि ऐसी ही एक एग्ज़ाम्पल है। इसी तरह हमने एक और सेक्टर जो है सोलर एनर्जी का, उसका ज़िक्र किया था कि कैसे उसमें प्रॉफिट का मार्जिन हाई है, फील्ड अभी एक्सपेंड हो रहा है, लेकिन उसके साथ साथ वो एनवायरनमेंट में पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट कर रहा है। ये थोड़ा सा मिक्स्ड एविडेंस है जो मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ कि लोग अपने आप को एकोप्रेन्योर के तौर पर आइडेंटिफाई नहीं करना चाहते, क्योंकि ग्रीन प्रैक्टिसेस जो हैं वो बिजनेसेस के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए ख़ास तौर पर एक वार्निंग साइन समझी जाती हैं, एक बर्डन समझा जाता है। लेकिन दूसरी तरफ मैंने ज़िक्र किया कि एकोप्रेन्योर्स ने ग्लास सीलिंग्स को तोड़ा है और अपने आप को सक्सेसफुल और प्रॉफिट ओरिएंटेड बिजनेसेस के तौर पर मनवाया है। ऐसे में सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई ऐसा मॉडल है बिजनेस का, कोई ऐसे हमारे पास एग्जांपल्स हैं जो कि डेमॉन्स्ट्रेट कर सकें कि सोशल, इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल बैलेंस जो है उसमें एनवायरनमेंट का फोकस या प्रायोरिटी हो और बाकी दोनों को भी अचीव किया जा सके। अगले मॉड्यूल में हम इस बारे में बात करेंगे।